शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने भाषा विवाद पर किया प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा भाजपा है बिचौलिया। राँची राज्य में भाषा विवाद गहराता जा रहा है। इसे लेकर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने एक बार फिर से प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन कर आजसू और बीजेपी जैसे राजनीतिक पार्टियां बेवजह मामले को तूल देने का आरोप लगा रहे हैं। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के विपक्षी पार्टियों पर और भी कई गंभीर आरोप लगा है। शिक्षा मंत्री ने कहा कि धनबाद और बोकारो में जो भी भाषा विवाद को तूल दिया जा रहा है, यह आग पूर्ववर्ती सरकार की ओर से दो हज़ार अठारह में ही लगा दिया गया था। दरअसल शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने मुख्यमंत्री hemant soren से मुलाकात कर धनबाद और बोकारो जैसे क्षेत्रों में मगही, भोजपुरी जैसी भाषाओं को लागू करने की मांग रखी है। लगातार शिक्षा मंत्री राज्य में उत्पन्न भाषा मामले को लेकर मुखर है। उनका लगातार इस मामले को लेकर बयान भी आ रहा है। इसी कड़ी में एक बार फिर शिक्षा मंत्री ने भाषा विवाद को तूल देते हुए कहा कि इस मामले में मुख्यमंत्री hemant soren भी गंभीर हैं।
आपका बोकारो जो आज तूल दे रहा है, वही आदमी लोग को आग लगाने वाले आदमी है। दो हज़ार अठारह में किसका सरकार था? आप लोग विधानसभा में इस बार देखे होंगे, तीन दिन आजसू और भाजपा के लोग चलने नहीं दिया कि भोजपुरी लागू करो, और आज बोलते हैं कि हटाओ। तो लोग दो मुँहा सांप है कि नहीं? दो मुँहा सांप जानते हैं? वो दोनों तरफ मुँह रहता है, मदारी लोग रखता है, तो ये लोग दो मुँहा सांप है। आज हम माननीय मुख्यमंत्री के यहाँ गंभीरता से रखे और माननीय मुख्यमंत्री भी मेरे बात को गंभीरता से लिए हैं। अब हम आप लोग से निवेदन करें, मेरे बात को भी क्षेत्र धनबाद और बोकारो में गंभीरता से लोगों को दिखावे और हम जनता से अपील करेंगे, बिचौलिया के बात पर नहीं आवे, सरकार गंभीर है इस मामले पर। और आजसू भाजपा क्या है, कोनो कभी इधर कभी उधर। अभी कई दिन हुआ शीतकालीन सत्र, पोस्टर देखे थे ना, भोजपुरी लागू करो।
Jharkhand के हित में फैसला लिया जाए, jharkhand संस्कृति को कुचलने नहीं दिया जाएगा। ये लोग सदन के अंदर कुछ और कहते हैं और सदन के बाहर कुछ और। इस राज्य को अशांत करने की कोशिश लगातार भाजपा की ओर से की जा रही है, इसलिए उस क्षेत्र की जनता ऐसे बिचौलियों से दूर रहे। सरकार मामले को लेकर गंभीर है और इनका निदान भी होगा।